को अपर पहली वीडियो है जिसमें हम सीखेंगे की वेजट राइश फॉर्मॉला और फिशर फॉर्मॉला या फिर फिशर प्रोजेक्शन फॉर्मॉला क्या होते हैं और हम इन दोनों को आपस में कंवर्ट कैसे कर सकते हैं तो सबसे पहले हम थोड़ा बात कर लेते हैं कि कार्बन का जो tetra valency है वो tetraHedral होता है तो तो देखता कैसे हैं तो ये एक moral से आपको explain करते हैं जो कार्बन की tetraHedral valency है वो कūछ इस तरीके की देखती है i hope सारी 4 bonds आ रहे हो तो इसमें क्या होता है? कि ये चार बॉंड्स में ये अगर हम इसको इस तरीके से देखें तो ये जो ये वाली सामने की ये वाली बॉंड है और ये उपर वाली जो ये वाली बॉंड है ये दोनों बॉंड्स हमारी तरफ आ रहे हैं और ये जो पीछे की ये जो मतलब कहने का जो वर्टिकल बॉंड्स हैं यह हमारी तरफ आ रहा है अगर हम इसको ऐसे देख रहे हैं और जो हरिजॉंटल बांड त्रेइड लाइन वाली एक यह और इसके ओऊजीट डिरेक्शन में ये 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 तो ये दोनों क्या हो रहे ये दोनों नमसे दूर जा रहा है या अगर हम इनको अब इस तरीके से देखते हैं तो क्या होगा हम मान लीजिए ये कैमरे के सामने तो इस बार इसको ऐसे देखा जा रहा है तो जब हम ऐसे देखेंगे तो क्या होगा ये इसमें जो हमारी ये वाली बॉंड है इसकी बॉंड इस वाले की ये ह और अगर आप ये दोनों बॉंड देखे एक ये वाली बॉंड और एक ये वाली बॉंड ये दोनों जो बॉंड है ये एक ही प्लेन में है अगर हम इसको यहां से इस एटम को काट देंगे तो ये वाला पूरा बॉंड और ये वाला बॉंड जो ये वाला बॉंड है ये साथ म आ रही है तो यह हमने क्यों आपको बताया था क्योंकि wedge-formula हम इसी को देखते हुए बनाएंगे एक बार आप इसको देख लीजे तो wedge-formula में क्या होता है जो wedge होते हैं वो represent करते हैं कि wedge वाली bond हमारी तरफ आ रही है और जो dash होता है वो represent करता है वो वाली bond जो हमसे दूर जा रही है अब हम इसी वाले model के according आपको wedge-formula बना के लिख के दिखाते हैं कि हम उसको कैसे लिख सकते हैं तो अभी हमने wedge और dash की बात करी थी कि wedge-formula में हमें उन्हीं दोनों का यूज करना है तो पहले बताता है कि जो wedge होता है वो कुछ इस तरीके का दिखता है wedge को मैं ऐसे द filled line होगी जिसको हम इस तरीके से दिखाते हैं यह होता है wedge और इसी तरीके से जो हम dash दिखाते हैं एक मिनिट इसको सही से बनाते हैं इस तरीके से हम कुछ wedge बनाते हैं यह wedge था यह हमारा dash होता जिसको हम इस तरे dash से बहुत कई सारे dash से दिखाते हैं और जो same plane में होते हैं उनको हम simply ऐसे solid line से दिखा देते हैं कोई भी solid line होंगी यह वाली solid line dash क्या represent करता है कि वो particular bond हम से दूर जा रही है wedge क्या represent करता है कि वो bond हमारी तरफ आ रही है और यह जो solid line से वो represent करती है कि वो particular atoms उसी plane की bond में है जिस bond को हम consider कर रहे हैं कि वो particular bond इस board का जो plane है यह white board का जो plane है वो दोनों इसी plane में होंगी तो यह हो गई wedge dash की बात अब हमने आपको बताया था कि यह जो हमारा model है फिर से हम इसको methane molecule consider कर लें यह red वाला carbon और यह जो चार blue atoms देखना है यह hydrogen है और इनको हम इस तरीके से देखना है यह सामने जो camera है यह camera observer है तो यह हम इसको देखेंगे तो हमें क्या पता चल रहा है कि यह वाली bond हमारी तरफ आ रही है यह वाली bond हम से दूर जा रही है और यह वाली bond और यह वाली bond दोनों इस इस board के plane में है हम इसको इस तरीके से देखना है तो हम इसको कैसे represent करेंगे यह अब एक minute इसको rub कर देते हैं हमने आपको बताया कि जो wedge होता है वो represent करता है bond which is coming towards us जो हमारी तरफ आ रही है तो हम इसको ऐसे देख रहे हैं तो यह वाली bond और यह वाली bond यह दोनों plane में है तो यह हो गए हमारा carbon atom यह यह वाली bond और यह यह वाली bond यह जो हमने दो solid line से represent की है वो एक यह है और यह क्या है यह है हमारा वो वाली bond जो हमारी तरफ आ रही है आगे की तरफ आ रही है यह camera की तरफ point कर रही है पास में देखिए अब देखें ये camera की तरफ point कर रही है तो इसको हम कैसे दिखाएंगे इसको हम दिखाएंगे dash से ये पूरा fill है इसको हम दिखाएंगे dash से और ये वाली bond जो camera के पीछे दूर जा रही है camera से उसको हम कैसे दिखाएंगे उसको हम दिखाएंगे wedge से तो ये कुछ हमारा बन चुका है structure और अगर हम इसी को methane का structure कहें तो ये चार hydrogen atoms लग जाएंगे यहाँ पे और ये जिस तरीके से camera में दिख रहा है ये same वही representation हमने वहाँ पे बनाया हुआ है ये bond जो हमारी तरफ आ रहे है इसको ये wedge से show किया है ये bond जो हमसे दूर जा रहा है उसको dash से show किया है और ये जो दोनों ये वाली bond और ये bond जो दोनों plane में थी इनको हमने solid line से show कर दिया तो ये methane का molecule जब हम इसको इस तरीके से देख रहा है ये उसका wedge dash formula में representation हो गया अब हम बात करते हैं कि अगर हम इसका angle या फिर इसका view change कर दें तो क्या होगा कहने का मतलब है अभी तो हम इसको ऐसे देख रहे थे अब हम क्या करें अब अगर हम इसी model को इस तरीके से देखें तो देखें क्या होगा अब हम इस model को इस तरीके से देख रहे हैं तो क्या हो रहा है ये वाली बांड और ये वाली बांड ये दो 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 बांड हमारी तरफ आ रही है ये देखिए ये बांड और ये बांड हमारी तरफ आ रही है और ये जो नीचे की बांड है और ये जो वाली बॉंड है जो वर्टिकल लाइन पे हैं वो दोनों क्या हो रहे हैं वो हमसे दूर जा रहे हैं और होरिजोंटल लाइन की बॉंड दोनों हमारी तरफ आ रहे हैं तो हम इसी को अगर हम इस तरीके से देख रहे हैं तो हम इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे ये वाली हमा करना होता अपनी तरफ वाली से तो ये दोनों हमारे तरफ आ रहे हैं तो एक वे जिधर बन जाएगा एक वे जिधर बन जाएगा फिर क्या होगा ये दोनों बॉंड्स हमारी तरफ और ये उपपर और नीचे वाली बॉंड हमसे दूर तो हम क्या करेंगे इनको हम शो कर और क्या है चारो वैलेंसी पे हमें हाइडरोजन लगाना है ये दो हमारी तरफ तो उसके लिए ये दो वेज और ये दो हमसे दूर वर्टिकल लाइन वाली बॉंड तो इनके लिए दो डैश तो ये हाइडरोजन ये हाइडरोजन ये हाइडरोजन ये हाइडरोजन ये हाइड सकता है और इसी तरीके से इसका एक तरीके से हम इसको और देख सकते हैं अब देखिए अब हम क्या कर रहे हैं अब हम इसी को इस तरीके से देख रहे हैं कुछ इस तरीके से तो इस बार क्या हुआ है इस बार ये वाली बॉंड और ये वाली बॉंड ये दोनों इस बोर्ड के plane में आ गए है और ये वाली bond क्या हुई है ये वाली bond आगे की तरफ आ गई है और ये पीछे की bond है तो इस बार ये वाली और ये वाली यानि की right side की जो दो bonds है वो इस बार plane में आ गई है तो इसका एक और हम बना सकते हैं तो वो कुछ इस तरीके का दिखेगा देखिए ये वाली और ये वाली अब प्लेन में हमने कर दी तो क्या हुआ ये बॉंड आगे आगे तो ये वे जब इधर आ जाएगा और क्या होगा ये वाली जो बॉंड है ये अब पीछे की तरफ आ गई है तो डैश क्या हो जाएगा डैश अब पीछे की तरफ चला जाएगा तो एक एच इधर, एक एच इधर, एक एच इधर और एक एच इधर तो ये मीथेन मॉलिक्यूल के तीन वेज डैश फॉर्मूले हमने लिख दिये और तीनों को बस difference क्या है कि तीनों हमने अलग अलग view से देखे हैं और हमें पता चल रहा है कि कैसे हम किसी भी tetravalent molecule को कारबन के देखते हैं तो उसको अलग अलग तरीके से उसके wedge dash formula कैसे बनते हैं तो अब हम बात करते हैं कि wedge dash formula तो हमने सीख लिए कि कैसे बनाने हैं अब हम इन्ही से fischer projection formula कैसे बनाएंगे तो fischer projection formula के कुछ rule है वो rule अभी लिख देते हैं फिर आपको समझाएंगे कि वो क्या है तो rule से पहले आपको बता दे कि wedge dash formula होता क्या है तो सुरी wedge dash तो बचात बता चुके हैं फिशर projection formula बता देते हैं तो fischer projection formula एक technique है जिससे हम ये जो 3D molecule हमने लिखा आपको जो ये model दिखा के जो ये model दिखा के हमने अभी ये wedge dash formula बनाए है उनको हम 2D plane पे कैसे represent कर सकते हैं easily तो उसका तरीका जो है वही तरीका कहलाता है fischer projection formula तो हम सीखेंगे बारी बारी से कि fischer projection formula को हम अब कैसे वो कुछ दिखता ऐसे जैसे ये जरूरी नहीं ये इसको हम बस आपको ऐसे लिखके दिखा रहे हैं ये बीच में c, ये h, ये h, ये h और ये h ये कुछ ऐसा होता है इस तरीके का कुछ दिखेगा तो ये हमारा हो गया ऐसा कुछ दिखता है अब हम बारी बारी से इसके rule सीखेंगे तो इन rule से पहले आपको एक condition बता दे कि Fisher Projection Formula सबसे पहले तो अगर चारों कार्बन वैसे तुलिक हम मिथेन के लिए भी सकते हैं लेकिन उसका कोई फाइदा नहीं हमें पता नहीं चलेगा क्योंकि उसमें चारों वैलेंसी सेम हैं जब चारों वैलेंसी डिफरेंट होंगी तब ही हम identify कर पाएंगे कि हमारा Fisher Projection Formula सही है की नहीं क्योंकि हमें पता है अगर हमारा चारो वैलेंसी सेम है तो अगर हमने ऐसे तो क्रॉस बना दिये तो चारो पो हाई रोजन ही लगना है तो हमें रूल कैसे पता चलेगा कि हमने कौन सा हाई रोजन कहां लगाया है या तो हम इन हाई रोजन की नेमिंग कर दें हाई एच बी तो अब हम बात करते हैं इसके rules की तो सबसे पहला क्या है कि Fisher Projection Formula का उधला आप rules देख पा रहे होंगे कि जो atoms हमारी तरफ आते है उनको हम हमेशा कैसे represent करते हैं जो atoms हमारी तरफ आते हैं हम उनको represent करते हैं by horizontal lines जैसे कि इसमें क्या है इसमें अगर हम देखें तो wedge वाली चीजें हमारी तरफ आती है तो हमें क्या करना होता है जो चीज हमारी तरफ आती है हम try करते हैं कि वो हमेशा हमेशा और हमेशा horizontal line पर ही रहे जैसे इसमें cross बनता है plus का sign तो plus की जो यह horizontal line होती हम try करते हैं यह rule होता है कि horizontal line पर हमेशा हम वही groups या atoms represent करें जो हमारी तरफ आर है और जो हमसे moving towards us coming towards us यहाँ पर moving us यह गलत लिख दिया है यह moving away होगा moving away तो जो हमसे दूर जाएंगे moving away अगर हमने अपनी तरफ आने वालों को vertical lines पर represent किया है तो जो groups हमसे दूर जाएंगे हम उनको ना represent करके अब vertical lines पर represent करेंगे उसके बाद अगरा rule किया है rotation by 90 degree और its multiple is not allowed तो rotation by 90 degree और या फिर उसका multiple का मतलब 270 या फिर 270 में हम 90 और add कर दे तो 270 प्लस 90 हो जाएगा 93027, 94036 पर 36 से हम कर सकते हैं यहाँ पर हम उसका हर multiple नहीं बोल सकते हैं हम उसका odd multiple कह सकते हैं तो इन में आप थोड़ा सा modification कर लीजेगा पहला है कि जो हमारी तरफ आ रहे हैं हम उनको horizontal line पर represent करेंगे जो groups हम से दूर जा रहे हैं हम उनको vertical line पर represent करेंगे और 90 degree का जो odd multiple होगा हम उससे इसको rotate नहीं कर सकते हैं और 180 degree से हम इसको rotate कर सकते हैं तो fissure projection formula की ये चार rule है हम इनहीं को use करेंगे और fissure लिखेंगे तो हम आपको समझाने के लिए भी क्या करते हैं यहाँ पर groups बदल देते हैं या फिर सेम ही रखते हैं हम इनकी naming कर देते हैं यैसे हमने आपको भी कहा था h a h b simplicity के लिए कि आपको समझ में आए तो इस बार हमने ये h a h b h c h ये naming कर दी है अब हम rule देखते हैं सबसे पहले क्या है coming towards us horizontal तो जो हमारी तरफ आएंगे हम उनको कैसे represent करेंगे हम उनको represent करेंगे by horizontal line तो अब हम देखते हैं कि ये जो हमारा पहला जो बना है ये कैसा था तो ये जो पहला बना है ये कुछ इस तरीके का था ये देखिए ये ये वाले जो vertical line वाले group है ये horizontal line वाले ये हमारी तरफ आ रहे हैं और ये वर्टिकल लाइन तो ये वाला जो हमारा ये पहला structure था पहला इसके ये model ऐसा था ये horizontal वाले इसमें हमारी तरफ आ रहे हैं और ये दो vertical bonds हमसे दूर जा रहे हैं हमारा first वाला rule है वो भी यही कहता है कि हम horizontal line पे उन वाले items को mark करेंगे जो हमारी तरफ आ रहे हैं और vertical वाली line पे हम उन items को mark करेंगे जो हमसे दूर जा रहे हैं तो इनकी naming इस तरीके से हैं और इसका model ये ये HC है ये HA है ये नीचे वाला HD है हमसे दूर जा रहा है तो डैश पे mark है और ये HB है उपड़ ये भी डैश पे mark है क्योंकि ये पीछे की तरफ जा रहा है तो ये हो गया अब हम क्या करेंगे simply हमें इसका फिशर बनाना है तो horizontal पे हमारी तरफ आ रहे हैं तो आप देख पा रहे होंगे ये HA था तो वहां पे जो फिशर फॉर्मूला बना है उसमें यहां पे left hand side पे HA लिखा है ये वाला भी हमारी तरफ आ रहा तो ये भी horizontal line पे mark होगा ये HC था त side पे HC लिखा है ये उपर वाली जो bond है नीचे वाली ये दोनों हमसे पीछे की तरफ जा रही थी तो rule क्या कहता है moving away पे हमें vertical line पे उनको mark करना है तो ये उपर वाला hb था नीचे वाला hd था तो इसलिए उपर आप vertical line पे जो हमसे दूर जा रहे हैं वो देख पा रहे ala hd तो नीचे वाले पे hd mark है तो इस वाले का जब हमने fissure बनाया जिसमें ये एच था ये hc था नीचे वाला hd था उपर वाला hb था तो वह वैसा बनके आया तो यह हमारे पहले वाले का fish r बन गया है अब हम second वाले में क्या करेंगे second वाले में हम ये atoms को change कर देते हैं तो आपको जादा अच्छे से समझ में आएगा इसको chlorine कर देते हैं इसको iodine कर देते हैं और इसको कर देते हैं chlorine तो हमने इसको 4 different atoms provide कर दिये हैं अब हम क्या करेंगे अब हम देखते हैं कि यह है कैसा तो सबसे पहले यह जो हमारा है यह कुछ इस तरीके का है यह वेज़ वाला हमारी तरफ आ रहा है तो वेज़ पे क्या है? फलोरीन है सारे सेम कलर से हैं वो ध्यान मत दीजेगा पहले हमें बस यह देखना है कि क्या कैसे लगा हुआ है तो जो हमारी तरफ आ रहा वो वेज़ पे मार्क है फलोरीन है जो हमसे दूर जा रहा है वो आयोडीन है वो डैश पे मार्क है और यह वाले दोनों सेम प्लेन में है बोर्ड के प्लेन में है यह क्या है? यह हाइडरोजन है वहां से देखेंगे कि वो wedge और dash के बीच में आजाए observer को हमें कहां place करना है observer को wedge और dash के बीच में place करना है तो हम यहां पे देखें तो यह आगे वाला wedge है, पीछे वाला dash है तो इसमें observer कहां पे होगा observer यहां पे यह इसके बीच में है वो इसको ऐसे देख रहा है और ये वाला हमारा fluorine atom है ये वाला क्या है? iodine atom है, ये chlorine है, ये hydrogen है तो हमने क्या किया? इसको अपनी simplicity के लिए इसको हमने ऐसे rotate कर लिया अब हम जैसे ही इसको rotate करेंगे तो ये हमारा fluorine था ये rotate होके इधर आ गया ये fluorine ऐसे था, पीछे iodine है, तो ये ऐसे हो गया, और ये क्या था, ये hydrogen था, तो ये fluorine इधर आ गया, iodine इधर आ गया, नीचे hydrogen चला गया, उपपर chlorine चला गया, ये इस तरीके से अब हो गया, left hand side पे fluorine आ गया, right hand side पे iodine आ गया, नीचे hydrogen उपर chlorine एक बार फिर से ये चीज़ आपको बता देते हैं, ये fluorine था, observer ऐसे है, तो हमें ऐसे तो पता नहीं चल रहा है, हमने क्या किया, हमने इसको camera के सामने ये चीज़ कर दिया, observer ऐसा है, तो ये वाला fluorine, ये वाला iodine, ये वाला hydrogen, ये ऐसे, तो ये fluorine इधर आ गया ये iodine right hand side पे चला गया, ये hydrogen नीचे चला गया और chlorine उपर आ गया, तो अब आप इसको पास से देखिए, तो ये हो क्या गया है, वर्टिकल पे हमारी तरफ आ गया होरिजोंटल पे हमसे दूर आ गया, और हमको चाहिए भी है, ये होरिजोंटल वाले हमारी तरफ आए, प्लेस किया, तो हुआ क्या, ये ये दोनों बॉंट्स observer की तरफ आने लगे, और ये उपर और नीचे वाले बॉंट्स ये observer से दूर हो गए, तो जो observer के बीच में आ रहे थे हम अगर इसको रोटेट ना करें, अगर हम ऐसे ही देखें, अगर ऐसे आपको समझना है, तो observer को ह हमने ऐसे प्लेस किया, ये फ्लोरीन, ये आयोडीन, ये दोनों आप देख पा रहे हैं, ये दोनों उसकी तरफ आ रहे हैं, और ये और ये वाले बॉंट्स उससे दूर जा रहे हैं, और ये दोनों अब हॉरिजोंटल पे भी हो गए हैं, तो लेफ्ट पे उसके फ्लोरीन है राइट पे उसके आयोडीन है उपपर की तरफ क्या है वहाँ से देखिए उपपर की तरफ फ्लोरीन है नीचे की तरफ क्या है नीचे की तरफ हाइडोजन है तो हम अब सिंपल इसको मार कर सकते है horizontal पे उसकी तरफ आ भी रहे है left पे क्या है left पे fluorine है यह आगे की तरफ पीछे की तरफ क्या है पीछे की तरफ iodine है अब अगर हम इसको देखे हैं उपपर की तरफ तो उपपर की तरफ क्या है उपपर की तरफ chlorine है और नीचे की तरफ क्या है यह चीज ये चीज हाइडरोजन एटम है तो ये हमारा हाइडरोजन एटम हो जाएगा तो अगर हम इसका फिशर बनाएंगे तो इसका फिशर कुछ इस तरीके का हो जाएगा अब हम देखते हैं इस वाले का फिशर यहाँ पे हम इसको हाइडरोजन कर देते हैं इसको हम कर देते हैं ब्रोमीन, इसको कर देते हैं मिथाइल गroup, और इसको कर देते हैं OH गroup तो इस बार हमने ये वाला का अपना मॉलीकूल लिया है और इसका हमें फिशर बनाना है तो हम एक बार फिर से देकते हैं कि ये है कैसा तो इस वाले में क्या हुआ है ये वाला जो है हमारा ये कुछ इस तरीके का है इसमें क्या है ये ऐसा है इसको एक मिनिट अब जादा सही है ये वाला हमारा इस तरीके का है इसमें क्या हुआ है ये देखिए ये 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 वाली बॉन्ड और ये वाली बॉन्ड को हमने प्लेन के पेपर में कर दिया है और ये आपको आगे दिख रही है बॉन्ड ये वाली बॉन्ड कौन सी है आगे आती हुई ब्रोमीन है और वेज़ ड और यह हाईरोजन यह मिथाईल ग्रूप अब हमें क्या करना है फिर से जो हमारा अब्जरवर है वेज और डैश के बीच में होगा तो अब्जरवर यहां पे होगा इस बार फिर से जब अब्जरवर इसको देखेगा ऐसे तो उसको क्या लगेगा यह दोनों बॉंड उसकी त पोजीशन पे हो जाएंगे इसको अगर हम ऐसे करें इस तरह यह वाला व्यू दें आपको तो आप क्या देख पाने देखिए यह वाला बॉंड और यह वाला बॉंड उसके रिस्पेक्ट में वर्टिकल पोजीशन पे हैं यह ऐसे था ऐसे यह वाला बॉंड यह दोनों उस के observer ऐसा है तो यह उसके राइट में पढ़ेगा और यह ओएच क्या पढ़ेगा यह ओएच उसके लेफट में पढ़ेगा hydrogen हाइडोजन उसके अपर साइड में पढ़ेगा उसके respect में और मिठाईल ग्रूप उसके नीचे पढ़ेगा तो अगर अब observer यहां पर है जिसको हमें wedge or dash के बीच में place करना था तो bromine उसके right में हो गया जो आगी की तरफ आ रहा है ओएच उसके left में जो की पीछे की तरफ था H उपपर हो जाएगा और methyl नीचे हो जाएगा तो जब हम इसका fischer बनाएंगे तो इसका fischer हो जाएगा एक बार फिर से देख लीजे यहां पर observer है हमारा H उपपर methyl नीचे और क्या होगा bromine उसके right में हो जाएगा और OH उसके left में हो जाएगा तो इन तीन example से हमने सीखा कि हम wedge dash formula कैसे लिखने है वो क्या होता है fischer projection formula क्या होता है हम उसको कैसे लिखते हैं और उनको हम आपस में convert कैसे कर सकते हैं और उनके rules यह थे कि horizontal line पे हम वो वाले groups represent करते हैं जो हमारी तरफ आते हैं जो हमसे दूर जाते हैं हम उनको vertical line पे represent करते हैं 90 degree या फिर उसके odd multiple से हम fischer को rotate नहीं कर सकते हैं 90 degree से हम उसको rotate कर सकते हैं तो इन दीन example से हमने आपको बताया कि इनका conversion कैसे होता है आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like करिए, share करिए और चैनल को subscribe करना बिलकुल हिमत भूलिएगा साथ ही साथ राइट हैंड साइट पे एक bell icon भी होगा उसको भी press कर दीजेगा जिसते कि अगर चैनल पे कोई भी नहीं वीडियो अपलोड होती है तो उसका notification आपको सबसे पहले मिल पाएगा तो जो लोग भी ये वीडियो देख रहते थैंक्स फोर वाचिंग दिस वीडियो बाई एव्रिवन और आइविल मीट यू सून इन दा नेक्स वीडियो